बिहार की सियासत और आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव से जुड़ी हुई इस वक्त की जो सबसे बड़ी खबर है, Lalu Yadav की तबीयत अचानक बिगड़ गई है। बड़ी खबर इस वक्त की आपको दे रहे हैं, आनन फानन में Lalu Yadav को दिल्ली के एम्स में भर्ती किया गया है। Delhi Aims के ICU वार्ड में लालू प्रसाद यादव को भर्ती किया गया है। बड़ी खबर इस वक्त की आपको दे रहे हैं, आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की तबीयत अचानक बिगड़ गई है। दिल्ली के एम्स में Lalu Yadav भर्ती हुए हैं। बड़ी खबर है, राजद के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव की तबीयत अचानक बिगड़ गई है आज, जिसके बाद Delhi Aims के इमरजेंसी डिपार्टमेंट में उन्हें इलाज के लिए भर्ती कराया गया है। डॉक्टरों के अनुसार उन्हें बुखार के साथ साथ चक्कर आ रहा था, तेज बुखार था। जांच के लिए उनका ब्लड लिया गया है। फिलहाल रिपोर्ट के आने का इंतजार किया जा रहा है। हालांकि डॉक्टरों का कहना है कि ऐसी कोई बात नहीं है जिसे गंभीर माना जाए। हालांकि ना ही एम्स प्रशासन और ना ही Lalu Yadav के पारिवारिक सूत्रों की ओर से इसकी आधिकारिक जानकारी दी गई है, लेकिन जो खबरें निकलकर सामने आ रही है, आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को Delhi Aims में भर्ती किया गया है। Delhi Aims के ICU में भर्ती हुए हैं आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव। तेज बुखार और चक्कर की शिकायत के बाद आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव Delhi Aims में दिखाने गए थे, जहां उन्हें भर्ती किया गया है। बड़ी खबर इस वक्त की आपको दे रहे हैं, आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव कल ही देर रात पटना से दिल्ली पहुंचे और दिल्ली पहुंचने के बाद उनकी तबीयत अचानक बिगड़ गई है। लगातार कई गंभीर बीमारियों के चपेट में लालू प्रसाद यादव हैं और ऐसे में 23 नवंबर को पटना के सिविल कोर्ट में उनकी पेशी हुई। स्पेशल सीबीआई के स्पेशल कोर्ट में लालू प्रसाद यादव की पेशी बांका उपकोषागार से 46 लाख रुपए के अवैध निकासी के मामले में हुई। आरजेडी सुप्रीमो अगले दिन पार्टी दफ्तर भी पहुंचे। लगभग चार सालों के बाद आरजेडी चीफ राजद दफ्तर पहुंचे थे, जहां उन्होंने छह टन के बड़े से लालटेन का उद्घाटन किया और इसके बाद आरजेडी सुप्रीमो कल देर रात दिल्ली रवाना हो गए। लेकिन उनकी तबीयत दिल्ली में अचानक बिगड़ गई है। तबीयत बिगड़ने के बाद Lalu Yadav को Delhi Aims में भर्ती कराया गया है, जहां उनका इलाज चल रहा है। तेज बुखार है और चक्कर आ रहा है आरजेडी सुप्रीमो को। किडनी के बीमारियों से लालू प्रसाद यादव पिछले कई सालों से ग्रसित हैं और ऐसे में चर्चा भी बीच में चल रही थी कि Lalu Yadav का किडनी ट्रांसप्लांट सिंगापुर में होगा। हाल ही में उनसे बीजेपी के कद्दावर नेता व पूर्व राज्यसभा सांसद आर के सिन्हा ने मुलाकात भी किया था। पटना के टेन सर्कुलर रोड स्थित राबड़ी आवास पर जाकर Lalu Yadav ने आर के सिन्हा से जानकारी ली, क्योंकि आर के सिन्हा का किडनी ट्रांसप्लांट सिंगापुर में हुआ था और इन तमाम बातों को लेकर चर्चा भी हुई थी। और इसके बाद लालू प्रसाद यादव दिल्ली गए थे, तब से कयास लगाए जा रहे थे कि Lalu Yadav इलाज के लिए सिंगापुर जा सकते हैं, लेकिन वो कोर्ट के से इजाज़त के बाद ही जा पाएंगे, क्योंकि चारा घोटाले के मामले में लालू प्रसाद यादव फिलहाल बेल पर हैं। और ऐसे में हाई कोर्ट ने स्पष्ट रूप से कहा था कि जब तक इस मामले की सुनवाई खत्म ना हो जाती है, पूरा मामला खत्म नहीं हो जाता, लालू प्रसाद यादव अगर कहीं भी बाहर जाते हैं, देश से बाहर, तो उन्हें कोर्ट से इजाज़त लेनी पड़ेगी। और ऐसे में आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की तबीयत अचानक दिल्ली में बिगड़ी और दिल्ली के एम्स में उन्हें भर्ती कराया गया है। एम्स के इमरजेंसी वार्ड में उन्हें भर्ती कराया गया है। बड़ी खबर इस वक्त की लालू प्रसाद यादव से जुड़ी हुई। लगातार इस खबर पर हमारी नजर है, एक एक अपडेट आपको दे रहे हैं। आप Today Bihar News के साथ बने रहें। धन्यवाद।